चीन और ताइवान के बीच इन दिनों तनाव चरम पर पहुँच चुका है। चीनी मीडिया में ताइवान को कब जाने की बात तक चल रही है। लिकिन अगर चीन ताइवान पर हमला कर देता है तो आखिर क्या होगा। ताइवान की तुलना में चीन बहुत ताकतवर है। लेकिन एक बात होस्ला और हिम्मत ताइवान के बाज भी कम नहीं है। चाहे फाइटर जेट्स के घुसपैट का जवाब देना हो या फिर समुदरी सीमा से चीनी जहाजों को भगाना हो। ताइवान इसमें कभी भी पीछे नहीं रहा लेकिन आज हम बात करेंगे कि दोनों देशों की मिलिटरी ताकत क्या है। गौन कितना आगे है आईए समझते ही। चीन के पास परिवहन के लिए 286 विमान है जबकि ताइवान के पास सिर्फ 19 परिवहन यानि कार्गो प्लेन है। चीन के पास 3,160 मोबाइल रॉकेट प्रोजेक्टर्स हैं वही ताइवान के पास 115 प्रोजेक्टर्स हैं। चीन के पास 777 नौसैनिक फ्लीट्स हैं जबकि ताइवान के पास मात्र 117 है वही चीन के पास दो विवान वहां क्यूद पोत हैं जबकि ताइवान के पास एक भी नहीं चीन के पास 89 पंडूबिया हैं जबकि ताइवान के पास सिर्फ 4 पंडूबिया हैं चीन के पास 41 विदवन सक हैं, वही ताइवान के पास सिर्फ 4, चीन के पास 49 और ताइवान के पास 22 फ्रिगेट्स हैं, अब देखा जाए, तो चीन हर कदम पर ताइवान से बहुत आगे हैं, यहां तक कि अगर हलिकॉप्टर्स, आर्टिलेरी और बकतरबन गारियों की बात क जाए, तो चीन के पास 912 हेलिकॉप्टर्स में से 281 अटैक हेलिकॉप्टर्स हैं, जबकि ताइवान के पास सिर्फ एक क्यानवे अटैक हेलिकॉप्टर्स हैं, चीन के पास 5,250 टैंक हैं, जबकि ताइवान के पास सिर्फ 1110 टैंक हैं, चीन की मिलिटरी के पास 35,000 बकतरब गाडिया मौझूद चीन के पास 4,120 सेल्फ प्रोपेल आर्टिलरी है जबकि तैवान के पास सिर्फ 257 सेल्फ प्रोपेल तोपे हैं चीन के पास खीज कर ले जाने वाली 1734 और तैवान के पास 1410 तोपे हैं कई बार युद में ट्रेनर विमानों को भी चामिल कर लिया जाता है अगर इमर्जनसी है तो चीन के पास ऐसे 399 ट्रेनर विमान हैं वहीं तैवान के पास सिर्फ 260 ट्रेनिंग वाले जेट्स हैं चीन की मिलिटरी ने आज तक 114 स्पेशल मिशन किये हैं जबकि तैवान में सिर्फ 19 स्पेशल मिशन चीन के पास 912 हेलिकॉप्टर हैं वहीं सेन ना में भर्ती हो पाएंगी तो आपको बता दें चीन की कुल मेंपावर में से 11.92 करोड से ज्यादा लोग सेन अइस सेवा में शामिल हो सकते हैं जबकि तैवान के में पावर में से 10,020,00 जोग ही सेना में शामिल हो सकते हैं चीन की मिलिटरी में फिल releases 20 लाग एक्टिव सैनिक है जबकि ताइवान की मिलिटरी में 1.70 लाग एक्टिव सैनिक सिर्फ एक मामले में ताइवान चीन से आगे है चीन के पास 5.10 लाग रिजर्व और ताइवान के पास 15 लाग रिजर्व सैनिक ताइवान डिजर्फ सेना की मामले में नंबर एक रैंकिंग पर है जबकि चीन छटे नंबर पर वहीं अगर माइन बॉर्फियर पेट्रोल विसल और एरपोर्ट्स की बात की जाए तो चीन के पास 507 और ताइवान के पास सिर्फ 37 एरपोर्ट्स है चीन के पास 70 और ताइवान के पास 2 कौवर्ट्स है चीन के पास 152 पेट्रोल विसल और ताइवान के पास 43 पेट्रोल विसल है चीन के पास 36 माइन बॉर्फियर है जबकि ताइवान के पास सिर्फ 14 है वहीं चीन के पास 22 बंदरगा और टर्मिनल्स हैं जबकि तैवान के पास सिर्फ 6 चीन के तुलना में तैवान का शेतर फल भी बहुत कम है चीन का शेतर फल 95.6 нормально के वर इस खबर को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कॉमेंट करके जरूर बताएं। Bureau Report भारत तक!